Find the value of lambda if area bounded by the parabola y square equals to 4 lambda x and y equals to lambda x is 1 by 9 where lambda is greater than 0. Lambda greater than 0 है तो y square equals to 4ax का जो अप्रोक्सी ग्राफ होगा ओपनिंग राइटवर्ड पैराबोला होगा okay and y equals to lambda x है, ये एक लाइन है, लैम्डा पॉजिटिव है, ये कुछ ऐसी होगी। अब ये कह रहे हैं कि एरिया बाउंडेड बाई इन दोनों में जो एरिया बाउंड कर रहा है वो कितना कर रहा है, आ, वो वन बाई नाइन है। ये जो एरिया है ये वन बाई नाइन है, तो लैम्डा निकालना है। अब ध्यान से देखिए, इस पॉइंट के एक्स कोऑर्डिनेट की हमें जरूरत होगी, इस पॉइंट के एक्स कोऑर्डिनेट की जरूरत होगी, तो वो कैसे निकलेगा? Y square equals to four lambda x है, तो y square equals to four lambda x. Common points निकाल रहे हैं तो यहाँ से y सब्सटीट्यूट uh, निकालेंगे और यहाँ सब्सटीट्यूट करेंगे तो मेरे पास कितना आ जाएगा, lambda square x square is equals to four lambda x, तो एक लैम्डा गायब हो गए। एक्स कितना आ रहा है, एक तो एक्स जीरो आ रहा है और एक्स कितना आ रहा है, वन आ रहा है। एक्स जीरो तो है ही है वो, इसके अलावा एक्स कितना आ रहा है, फोर बाई लैम्डा आ रहा है, फोर बाई लैम्डा आ रहा है। ओके, तो ये जो इसका एक्स कोऑर्डिनेट है that is four by lambda and y coordinate भी आ, हम निकाल सकते हैं, there is no problem. Lambda x है फोर होगा, वाई कोऑर्डिनेट फोर ही होगा, ठीक है, वाई कोऑर्डिनेट फोर होगा। तो ये जो एरिया है ये वन बाई नाइन दिया है हमें, तो सबसे पहले हमें आइडेंटिफाई करना रहता है एरिया की कोई भी प्रॉब्लम हो उसमें क्या अपर है क्या लोअर है, उसके बाद हम यूज करते हैं वो जो एक्स की अगर लिमिट लगा रहे हैं तो alpha to beta upper minus lower dx, okay. And अगर मैं वाई की लिमिट लगा रहा हूं तो right minus left d y लगाएंगे। तो यहां पर क्या है, ये जो वाई है ये वाई कितना आएगा, ध्यान से देखिए, लिमिट क्या लगेगी, zero to four by lambda, okay, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और जो अपर फंक्शन है, अपर फंक्शन कहां से कैलकुलेट होगा, अच्छे से समझना, अपर फंक्शन कैलकुलेट होगा यहां से, तो y square equals to four lambda x है, तो ये आएगा two root of lambda x है, okay, no problem. And lower function है y minus y equals to lambda x, ठीक है, ये dx, इसको इंटीग्रेट करना रहेगा और इस एरिया की वैल्यू हमें दी गई है, तो इसको एक बार देख लेते हैं। तो ये टू रूट लैम्डा आया, यहाँ पर टू रूट लैम्डा आया और थ्री टू बाई थ्री आया और एक्स की पावर थ्री बाई टू आया, पहले का इंटीग्रेशन लिया आ गया, minus lambda x square by two आ गया भाई, ठीक है ना। अब अच्छे से फोकस करना, ये लिमिट लगी zero to four by lambda.
ठीक है, इस, इसकी वैल्यू कितनी दी है हमें, लैम्डा पॉजिटिव लेना है, एक्सेप्ट वन बाई नाइन दी है। अब लैम्डा में एक सिंपल सी इक्वेशन बन गई। लैम्डा में जो सिंपल सी इक्वेशन बनी, इसका हमें क्या करना है, वैल्यू निकालनी है और फाइनली एरिया की तरफ जाना है। तो ये वैल्यू फोर बाई लैम्डा अगर हम लिखते हैं तो देखिए जरा, two four root lambda by three और फोर बाई लैम्डा की power three by two minus lambda by two और इसका स्क्वायर है sixteen by lambda square equals to one by nine. कितना आएगा यहाँ से लैम्डा, देखते हैं भाई। ये रूट लैम्डा है तो रूट लैम्डा गायब हो जाएगा, लैम्डा की पावर थ्री बाई टू, तो लैम्डा बचेगा। तो यहाँ पे कितना आया, ये ये टू आया, एट, एट आठ सौ आठ तीन आठ सौ बत्तीस, थर्टी टू बाई थ्री आया, सही है, और बाई लैम्डा आया यहाँ पे minus sixteen by two lambda आया, इक्वल्स टू कितना आया, वन बाई नाइन आया। तो नाइन का मल्टीप्लाई कर देते हैं तो लैम्डा की वैल्यू डायरेक्ट मेरे पास कितनी आ गई है, अच्छे से देखिए इधर चला जाएगा। स्लो कैलकुलेशन कर रहे हैं लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। लैम्डा की वैल्यू कितनी आई है मेरे पास, थ्री का मल्टीप्लिकेशन होगा तो तीन दूनी छः, ninety six minus eight, that is eighty eight. एक बार कैलकुलेशन आप चेक करिए अच्छे से, देखते हैं ध्यान से देखिए। ये अगर मैं लैम्डा को इधर ले जाऊंगा, एट आया और यहाँ पे थ्री तो नाइन्टी सिक्स और ये एट सेवेंटी टू, सेवेंटी टू का मल्टीप्लिकेशन होगा तो ये मेरे पास वैल्यू कितनी आएगी, अच्छे से आप अगर फोकस करें, एट हो गया, ट्वेंटी फोर आ रहा है क्या, मे बी, देखते हैं एक बार अच्छे से, नाइन्टी सिक्स एक बार देख लेते हैं अच्छे से, ट्वेंटी फोर। मुझे लगता है इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, ये समझ आ गया होगा और इसमें कोई ऐसा इंपॉर्टेंट पार्ट भी नहीं था, बस थोड़ा सा विजुलाइज अच्छे से करना है। पहले हमें ये पता करना है कि कौन सा एरिया कैलकुलेट करना है और उसके बाद अपर माइनस लोअर की हेल्प से आगे अप्रोच करना है और नेसेसरीली इससे मैक्सिमम प्रॉब्लम सॉल्व होती है, तो कोई टेंशन वाली बात है नहीं। ओके।